स्वर कोकिला के निधन से भारतिय संगीत जगत में एक ऐसा खालीपन पैदा हो गया है जिसे कभी नहीं भरा जा सकता है संगीत के अलावा कारों और क्रिकेट की शौकीन लता मंगेशकर ने 36 भाशाओं में 50,000 से ज्यादा गाने गाये थी लता मंगेशकर ने महज 13 साल की उम्र में डेब्यू किया था उनकी पहली कमाई 25 रुपे थी उनकी लाइफ स्टाइल काफी सिंपल थी लेकिन उनके पास कारों का बेहतरीन कलेक्शन था रिपोर्ट्स के मुताबिक लता दीदी के पास करीद 370 करोड रुपे की कुल संपत्ती थी उनकी अधिकान्ष कमाई उनकी गानों की रॉयल्टी से हुई थी इसके अलावा उन्होंने अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी किया हुआ था वह साउत मुंबई के पॉश इलाके में रहती थी लता मंगेशकर पेडर रोड इस्थित प्रभुकुंच भवन में रहती थी उनके पास कारों का शांदार कलेक्शन था क्योंकि उन्हें अपने गैराज में बेहतरीन और स्टाइलिश कार रखनी का शौक था मंगेशकर ने काफी पहले एक इंटरव्यू में कहा था कि वह कारों के बहुत अधिक शौकीन है लता दीधी ने बताया था कि उन्होंने सबसे पहले एक शिवरले खरीदी थी उन्होंने यह कार इंदौर से खरीदी थी उन्होंने उस कार को अपनी मा के नाम से खरीदा था इसके बाद उनके गैराज में ब्यूब कार आई उनके पास क्रिसलर कार भी थी लटा दीदी को यश चोपडा ने गिफ्ट में मर्सिडीज कार दी थी उन्होंने इंटर्व्यू के दौरान बताया था दिवंगत यश चोपडा जी मुझे अपनी बहन मानते थे और काफी सनेह देते थे वीर्जारा के म्यूजिक की रिलीज के समय उन्होंने एक मर्सिडीज की चाबी मेरे हाथ में रग दी और बताया कि वह मुझे कार गिफ्ट कर रही है मेरे पास अभी वहकार है सोशल मीडिया पर लता मंगेशकर के निधन की खबर सुन फैंस और सिलेप्स शौक्ट है सभी सिंगर की आत्मा को शांती मिलने की दूआ कर रही है आज हर भारती की आँखों में आसू है लता मंगेशकर की सुरीली आवाज उनकी चाहने वालों के कानों में गूंच रही है अब ये आवाज हमेशा के लिए मौन हो गई है न्यूजविंग की ब्यूरो रिपोर्ट के क्यूदी के लोष सिक्वेशिते दौक्यर शणाहिं जह हано पहंट का बढलून का थिएचेता लोष साथ ब्रदिते का इडरे सची प्यॉत Gernady is a small place we have like very less facilities in terms of you know education and this kind of infrastructure it came to our mind that basically there should be यंधि आपरचुनिते धिर्थन स्टूंज धिर्डिदी दीज़ूस है विर्थना तो फिर्ण तुटूंगे कोई ले बाइब टॉट से देख आते। लेयर रिखर रिचेम्धशाशने लेडियर देखं़ाने में जी नॉटे लिए बटैश्टम। इसलों, है वागना हैक्ड I started coding because we can make our thoughts real, we can interact with the computer. White Hat Junior is helping me to create a web browser. And I think on this part, White Hat is actually leading, you know, on this coding platform. It is definitely a very good platform and one should implement in every school.